मैं आपको इस वीडियो में blood clotting या रक्त का थक्का बनना स्टेप वाइज समझाऊंगा, जिससे आपका जो कॉन्सेप्ट है पूरी तरह क्लियर हो जाएगा कि blood clotting किन किन अवस्था में किस किस प्रोसेस के माध्यम से होती है। तो पहले हम जान लें कि blood clotting होती क्या है। तो blood clotting या रक्त का थक्का बनना is the process by which blood from its liquid state change to a gel like consistency. मतलब वह प्रक्रिया जिसमें रुधिर तरल अवस्था से जेली के समान गाढ़ी अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, जिसे हम रक्त का थक्का बनना अथवा Clotting कहते हैं। ठीक, तो अब इसकी जो अभी तो इसको हमने जाना कि blood clotting है क्या, अब ब्लड, blood clotting कैसे होती है, किस प्र-, मतलब प्रक्रिया के माध्यम से आपका ब्लड क्लॉट होगा, कौन-कौन सी स्टेपेज होंगी। तो a host defence mechanism known as a haemostasis. अब haemostasis किसे कहते हैं? अ होस्ट, पोषण के डिफेंस मीन्स होता है प्रतिरक्षा प्रक्रिया को हम haemostasis कहते हैं। अब haemostasis क्या है? यह एक इज अ कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है which block the bleeding from damage vessels. जो क्या करता है, यह एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जिसमें डैमेज वेसल्स के bleeding को रोकता है। तो आप समझ गए कि हेमोस्टोस-, हेम-, haemostasis क्या है। तो अब आए नेक्स्ट स्टेप पे। अब नेक्स्ट क्या होने वाला है, अब आप सोच रहे होंगे कि अब इसके बाद क्या मैं बताने वाला हूं। तो इसके बाद क्या है, सब endothelial tissue में प्लेटलेट चिपक कर, अब प्लेटलेट जो होती है, प्लेटलेट के जो पार्टिकल्स होते हैं एक दूसरे से चिपक के अथवा जुड़कर, ठीक, तथा जुड़कर माइक्रो मॉलिक्यूल्स का formation karte hai. छोटे छोटे कण से जब जुड़ेंगे तो बड़े कण का निर्माण होगा, तो माइक्रो मॉलिक्यूल से क्या होगा, बड़े मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट होंगे, तो उसका formation karte hai. उसके बाद क्या होगा, जिसे हम प्राइमरी हेमोस्टैटिक प्लग कहते हैं। अब प्लग अगर समझ जाएंगे आप कि प्लग मीन्स होता क्या है, तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अगर आप अपने वॉशरूम में जा रहे हैं जहां सिंक होती है और मिरर लगा होता है और आप अपने फेस वॉश कर रहे हो, तो फेस वॉश जब आप कर रहे हो तो जो पानी आपके फेस पे लग के जो सिंक में गिरता है और वो होल के माध्यम से ड्रेन होता है, तो वहाँ पे एक प्लग होता है। जब वो प्लग लगा देंगे तो पानी का ड्रेन नहीं हो पाएगा, पानी कलेक्ट हो पा, हो, होते रहेगा। तो सेम टू सेम यहाँ पे क्या प्राइमरी हेमोस्टैटिक प्लग का निर्माण होता है, ज-, जिसके वजह से आपकी bleeding बंद हो जाती है। ठीक, आफ्टर दैट क्या होता है, अब इसके बाद क्या है, अब सोच रहे होंगे कि मतलब इसके एक के बाद एक क्या हो रहा है, तो इसके बाद क्या होगा, प्लेटलेट द्वारा उत्प्रेरित प्लाज्मा जो होता है Clotting factor जो उत्प्रेरक प्लाज्मा का Clotting factor है, एक fibrin clott का निर्माण करता है। अब fibrin clott क्या करता है? जो प्लेटलेट के बड़े गुच्छे बनाता है। जो प्लेटलेट के क्या करता है, बड़े बड़े गुच्छे बनाता है। और गुच्छे बना के जैसे आप चोट लगी हो तो चोट लगने के बाद देखें आप, जब क्लॉट होता है तो वहां पे एक ऐसे बबल्स जैसे दिखाते, दिखाई देते हैं बड़े बड़े, वो यही गुच्छा होता है।
Definition of clotting time in a simple language is it is a time taken for the clotting of human blood after removed from circulation.
जो प्लेटलेट बनाता है।
Means circulation से जब Human ब्लड स्रावित होता है तो उस स्रावित ब्लड को क्लॉट होने में लगने वाले औसत समय, टाइम पीरियड्स या वक्त को Clotting time कहते हैं। The average clotting time varies from different different लोगों में जो Clotting time का औसत पाया गया भिन्न भिन्न पाया गया, 5 टू 15 मिनट्स, मतलब 5 से 15 मिनट के अंदर। Blood does not clot in circulation due to heparin. Heparin के वजह से ब्लड circulation में क्लॉट नहीं हो पाता है। Keep the blood in solution form. Heparin क्या करता है, ब्लड को क्या करता है, तरल अवस्था में बनाए रखता है, जिसके वजह से keeping allow to flow in the blood vessels, जिसके वजह से जो ब्लड क्या रहता है, क्या होता है, आसानी से ब्लड वेसल में प्रवाहित होते रहता है। Heparin interfere with the thromboplastine production. Thromboplastine के प्रोडक्शन में क्या करता है, heparin हस्तक्षेप करता है, रुकावट बाधा पैदा करता है। Amount utilise to avoid coagulation of 1 M L cat bloods kept in cold temperature for 24 hours required 1 unit of heparin. मतलब एक यूनिट ऑफ heparin की आवश्यकता तब पड़ती है जब हम 24 घंटे के लिए एक नॉर्मल टेम्परेचर में 1 एम एल कैट ब्लड को Clotting से अवॉइड या बचाने के लिए कितने यूनिट, एक यूनिट heparin की आवश्यकता पड़ती है। Heparin को दूसरे नाम से भी जाना जाता है, निकोटीन पॉलीसल्फ्यूरिक एसिड। अगर पो-, निकोटीन पॉलीसल्फ्यूरिक एसिड अगर एग्जाम में आ गया तो आप समझ जाइएगा कि किसके तरफ इशारा कर रहा है, heparin की तरफ कर रहा है। तो यह था Clotting time और heparin के फंक्शंस के बारे में।